नमस्कार इंदू आइडियल तरका रेश्पी में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज मैं नौर्थ इंडिया का एक स्ट्रीट फूड लेकर के आई हूं भेज इस्प्रिंग रोल जो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा इसका सीट भी घर में तयार करेंगे और बहुत यह सब्जी सब्सक्राइब आप अपने हिसाब से सब्जी ले सकते हैं मैं यहां गाजर पत्तागोभी चुकंदर और सिम्ला मिर्च और साथ में उधर साइड में जो था थोड़ा सदिक रात आपको ओधा लौसुन और हरी मिर्च यह दोनों भी बारिक चौप किया हुआ थ बहुत ही स्वादिस्ट बनता है तो यहां देखिए यह और भी थोड़ा हेल्दी हो गया है सब सब्जी मिलाने से और टेस्टी भी होगा और इसमें मैं नमक डाल दूंगी थोड़ा सा इसमें नमक डालके अच्छे से मिक्स करके अब ढ़के रख देंगे थोड़ी देर एक ले रहे हैं बावल में मैदा आप चाहे तो केबल आटा से भी बना सकते हैं मैं एक कटोरी डाल दी हूं आटा और बाकी हाफ केजी मैदा ली थी और उसमें डाल दी चार चमच देसी घी आप यहां पर रिफाइन तेल भी चाहे तो डाल सकते हैं घी से ज्यादा अच्छा ज अच्छा सॉफ्ट डो यहां पर मैं बना के तयार कर लिए देखें और इसको ढखके साइड में कर दे रहे हैं और यहां तावा जो है ना गैस पर रख दिये हैं तो सीट तयार करेंगे इससे और यह सब्जी है इसको अभी देख लेते हैं पहले इसका पानी ऐसे हांतों से मॉमो की ड्रेश्पी अकी सयर की इस तरीके से मैं सब्जी तयार की तु आप वह वह सकते हैं देखेंगे बहुत भी स्वादिस्ट बना है मोमो भी और यहां देख़ें यह क्यों डालने क zip चौमिन मसाला शाओ यह सब्जी तयार है इसमें उपर से मैं चौमिन मसाला बस एक पैकेट यह डाल दी इसमें और अच्छे से इसको मिक्स कर दे रहे हैं इस तरह से सबजी बिलकुल भी बाद में आपको कच्छा महसूस नहीं होगा इतना टेस्टी लगता है इसका अलग ही स्वाद आता है इस स्प्रिंग रोल का यहां सोया सॉस डाल दी एक चमत और यहां दो डखकन उसी डखकन से विनेगा डाल नहीं हुआ जो बोटल में डखकन आता है उ थोरा सा चट पटा होने के लिए अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको उसके बाद इसमें डालेंगे इसमें डालेंगे सोया ने यह है ग्रीन चिली सॉस और रेड चिली सॉस दोनों एक एक चमत इसमें मिक्स कर दिए बहुत ज्यादा सॉस यहां पर नहीं डालना है नहीं तो तो यह थोड़ा गीला जैसा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा सीट में इतना ही डालना है एक एक चमच बस अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको यहां देखिए इस तरह से चाहिए हलका हलका मौाइस हो गया है और बहुत ज्यादा गीला नहीं दिख रहा है इसी तरह का सबजी यहां पर तयार हो गया है यह सबजी ऐसे भी आप सिंपल सा रोटी बनाके उसमें रोल करके भी खाके देखिए बहुत हिस्वादिस्ट बनता है और यह आटा जो है आदा गंटा छोड़ दिये थे तो यह हो गया है तयार अभी इसको भी बेलने रहे हैं जैसे रोट पतला बेल ले जितना आप सकते ढरे नहीं यह सीट अच्छा पतला करके बनना है और दोनों ऐसे-चिपका के बनाने से बहुत ही ज्यादा पतला अच्छा बनके तैयार हो जाता है तो यह बहूत ही इसान तरीका स्प्रिंग रोल बनके तयार हो जाता है और रोटी को ज्यादा दिर उसमें पकाना नहीं है बस दो बार उलट-पलट कर दिए और निकाल दिए हैं और यहां देखे थोड़ा गरम है चमज से इसको निकाल दे रहे हैं ऐसे अराम से सीट जो है अलग हो जाएगा और यहां तो और भी स्वादिस्ट और करंची हो जाए गई है देखेगा और यहां में बावल में ले ली हूं थोड़ा सा मैदा मैदा को थोड़ा सा पानी डाल के इसको घोल लेते हैं इससे सीट को जो है ना चिपकाएंगे स्प्रिंग रोल करने के बाद उसमें इसी से यह चिपकता ह है तो यहां पर मैं तयार कर ले रही हूं अच्छा पतला घोल बहुत ज़्यादा गारहा नहीं थोरा सा चिपकने लाइक होना चाहिए इस तरह से लम्स फिरी करके उसको अच्छा घोल लिये हैं और यह सब्जी जो तयार है उसको बीच में अच्छे से ऐसे डाल दीजे जि एक मैं बना कि आपको दिखा देती हूं फिर मांकी बनाओंगी फटा फटा से बनाते जाएंगे इसको गरम गरम इंज्वाइक करते जाएंगे तो कैसी लग रही है यह रेस्पी बहुत ही असान तरीका है और जहर पर से बन जाता है और पसंद तो इतना आएगा कि आप बा सॉफ्ट होता है अराम से रोल हो जाता है और उसमें मैदा लगाने से अच्छा चिपक जाता है यह दूसरा भी देख लीजे आप यह देखिए ऐसे अराम से इसमें लगा दीजिए चारो साइड से गोल घुमा करके अच्छा इसका लेयर जरूर लगाएगा तभी यह अच् में बंद करके फ्रीज में स्टोर कर सकते हैं अराम से एक दो हपते के लिए बिल्कुल भी खराब नहीं होगा और आप जब फ्राई करना है उस टाइम भी कर सकते हैं यह इसको थोड़ा फ्राई करके फ्रीज में भी रख सकते हैं बाद में फिर निकाल करके फ्राई करके अ तेल गरम में बहुत ज्यादा हाइफ लेंगे तो बाहर से कवर जो है ना कलर हो जाएगा डार्क और पकेगा नहीं अच्छा करणची नहीं आएगा सॉफ्ट और करंची जो हता है ना खसता ओ नहीं आएगा तो इसलिए इसको मेडियम में ही तलना है गैस को ज्यादा हाई नह जोह सकते हैं कच्छा भी इस्टोर कर सकते हैं आपके ऊपर है तो करने के लिए तो यह देखे अच्छा गोल्डेन हो गया है और दिखा रहे हूं कि बहुत अच्छा जोहाइन इसका आवाज आरहा था अच्छा कश्ची ओगया है और यहां मैं कट करके दिखाऊंगी तो यह नोक से दबा के ऐसे अराम से इसको काट लीजेगा सीधे चाकू लगाएंगे तो काटने में दिकत होगी तो नोक पहले उसमें लगाईए उसके बाद दबा दिजिए अराम से कट जाता है फटा-फट से और बस इसको आप कर सकते हैं बहुत ही स्वादिस्ट बन के तयार हो गया है और यह आप खाते जाएंगे और बिल्कुल मन नहीं भरेगा इतना स्वादिस्ट बनाए तो कैसी लगी रेजपी जरूर बनाएगा और कमेंट कीजेगा कैसी लगी और बने रहेगा मेरे चैनल पर अभी तक सस्क्र जरूर कर लिजेगा फिर मिलते हैं एक और नई रेस्पी के साथ